महामारी वाइरस की वैक्सीन विक्सित करने में ब्रिटेन की ओक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को बड़ी काम्यावी मिली है यूनिवर्सिटी द्वारा विक्सित एक महामारी वाइरस वैक्सीन को इंसानों के लिए सुरक्षित पाया गया है यूनिवर्सिटी ने human trial के दौरान ये पाया कि इस vaccine से लोगों में महामारी virus से लणने की immunity यानि virus से लणने की प्रतिरोधक शम्ता विक्सेट हुई महामारी के खिलाफ दुनिया भर में चल रहे vaccine निर्मान के कारे में इसे बड़ी उपलब्धी कहना गलत नहीं होगा यूनिवर्सिटी के अनुसार इस टीके के ट्रायल में 1077 लोगों को शामिल किया गया था यूमन ट्रायल के दौरान जिन लोगों को ये टीका लगाया गया था उनके शरीर में महामारी वाइरस से लड़ने वाले वाइट ब्लड सेल और एंटिबॉडी विक्सित होने के सबूत मिले है हालक ये कहना थोड़ी जल्दवाजी होगी कि ये संक्रमट को पूरी तरह रोक सकता है उक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के वेग्यानी इन नतीजों से खुश है उनका कहना है कि वो इस सफलता के बाद बड़े स्तर का हुमन च्राइल करके वैक्सिन के सफल होने की पुष्टी करने वाले है यूके की सरकार ने पहले इस वैक्सिन की सौ मिलियन यानि दस करोर डोज ऑडर कर दी है आपको बता दे कि इनके साथ सीरम इंस्ट्यूट ऑफ इंडिया भी मिलकर काम कर रही है और CM Institute of India के CEO अदारपुनावाला का कहना है कि हम जल्द ही इसकी वैक्सीन लॉंच करने वाले हैं आपको बता दे कि उनकी अनुसा 3-4 मिलियन डोस दिसेंबर 2020 तक बन कर तयार हो जाएंगे उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि हम 3-4 मिलियन डोस दिसंबर 2020 तक बना कर मार्केट में ले आएंगे साथ ही जब उनसे इसके मूले पर बात की गई तो उन्होंने कहा कि इस बारे में बात करना हाला की थोड़ी जल्दवाजी होगी क्योंकि अभी हमें सारे तथ्य पता नहीं है अब आपको बताते हैं कि ये वैक्सीन किस तरीके से काम करेगी दरसल इस वैक्सीन को जनेटिकली इंजीनियर्ड वाइरस की मदद से तयार किया गया है इस वैरस के चलते चिंपानजी को सामानिक ओल्ड होता है इस वाइरस को काफी जादा मोडिफाइड किया गया है ताकि इससे लोगों में संक्रमन नहीं हो और ये काफी हद तक महामारी वाइरस जैसा लगने लगा ये वैकसिन देखने में महामारी वाइरस जैसा ही लगता है और इसके बार इम्यूँन सिस्टम इस पर हमला करना सीख सकता है महामारी वाइरस को लेकर अब तक जादा ध्यान एंटि बॉड़ी तैयार करने पर दिया गया लेकिन ये हमारी इम्यून सिस्टम का एक हिस्सा है